हेलो दोस्तों मैं प्योस आपका स्वागत खटता हूँ एक और नए वीडियो में ये है मेरा गाउं बढ़ालो जो पिधोडागर टिस्टिक में है पिधोडागर से मेरे गाउं की दूरी 16 किलोमेटर की है तो चलिए आज की वीडियो में मैं आपको अपना आम का बगिचा दिखाता है आम का बगिचा मेरे उपर वाले घर से थोड़ी ही दूरी पैर है इस गेट को पार करते ही हम अपने आम के बगिचे में पहुंच जाते हैं यहां से हमारा आम का बगिचा सुरू होता है अबी हम अगने बगीचे के उप पहले खेट पे चल रहे हैं ऐसे ही उपर को तीन चार खेट हैं और करीब यहां पचास से साथ पेड़ हैं लगबग मैंने गिने तो नहीं उससे ज़्यादा भी हो सकते हैं या कम भी हो सकते हैं आम के फल का सीजन आने पर ये बगीचा बहुत ही सुन्दर दिखाए देता है आम का सीजन आने पर मैं आपको अलग वीडियो बना कर दिखाऊंगा जैसा कि आपको पता है आम का फल एक साल छोड़ के आता है तो हमारे इस बगीचे में पिछले साल आम का काफी अच्छा फल आया था अब एक साल छोड़ के ही आएगा अब हम अपने बगीचे के अंतिम छोड़ पर पहुँच चुके हैं इस बउंडरी के पार होते ही हमारा ये बगीचा समाप तो हो जाता है यहां से नीचे देखने पर दो घर दिखाई दे रहे हैं उपर आला घर हमारा आम नीचे वाला अभिसेख भाई का अभिसेख भाई उपर आ ही रहे है यहां पर मिल चुका है अभिसेख चलो अभिसेख भाई के साथ हैप्पी होली तो होगी अब हम आगे को पड़ चुके हैं आगे ये जो आफ खेट देख रहे हैं ये खेट भी हमारे ही है इनमें केहुख ही पसल हुई है ये बहुती सुन्दर दिखाई दे रहे हैं आगे जो मकान दिख रहा है वो हमारी एक चाची का ही है चलो वहां भी हम जा आते हैं ये देखिए यहां से देखने में पाहडियां भी बहुत अच्छी दिखाई देती हैं अब हम ये पाहडियां जो देख रहे हैं ये उपर परत्या को जाक फंत की पाहडियां हैं ये है इस खर का रक्षक हमें देखते ही हम ने लगा और कैमरा देखते ही सान कैमरा लगा है तो अब चुप हो गया है हुआ है ।ट नवने बहुत अच्छी पाहडियां कि नविक पर अच्छी को जने हैं है कि जदेख दोगजें। घपान कि अच्छी बाल कि हम ने ख़गें पहड़ her जया है ये जवत आपर बड़ मुत जया है मना इमदर नजी ग्रपान बदेग है वानके तो ये थी एक छोटी सी जलक मेरे गाउं बड़ा लोकी वीडियो में बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं एक और नई वीडियो में बहुत जल